बिसमल्यायर्मारीराहिम, असलाम लेकूम मेरे नम है आफियाः, आफियाइज मेरे किचन में बन रही है आइसक्रीम की रेजप्पी, तो चियाँ जना बहुत ही मज़ेदार सी आइसक्रीम की रेजप्पी आप लोगों को से शेयर पूरी वाच करनी है, इसको कोई भी सिटफ 4 Rice Punk सब्समें आदा कप डूद यह भी लेवल करके लिए चला गया साथ क्लिक्री यह दो टेबल स्पून कौन क्यार की टो आइस्क्रीम पॉर्डर आपके पास तो आप आइस्क्रीम पॉर्डर के भी हो सकते हैं तो एक दो लेवल करके डाल दिये इसमें आइस्क्रीम पौडर या कॉन फ्लार पौडर डाल दें अच्छी तरह इसको मिक्स कें दोनों चीजों को यह देखे इस मैंने मिक्स कर दिया अब मैं जिला दिये चूला जलाने के बाद इसको अच्छे से ठंडा होने के लिए रख दूँगे एक साड़ पर तक अच्छे से ठंडा हो जाए अब इसके लिए तीन टेबल स्पून बदाम ले लिए यह मोटे मोटे से कूट लिए थे और तीन टेबल स्पून ही पिस्टा ले लिए थे अब इनको ड्राय रोस्ट करने हलकी आंच पर दो कि इस प्लेट में निकालने के बाद फिला कर रख देंगे अच्छे से तो अब इसके लिए क्रीम को बीट कर लेते हैं क्रीम लेलिए 225 ग्राम क्रीम है मैंने पास Durum की अच्छी फंडर करने बिट कर लिए मैंने यह डाल देंगे बड़े बॉल केंदर तो अब बीटर की म हुआ था यह उठाके डाल देंगे यह देखें यह चला गया सारा यह ठंडा होना चाहिए तो अब मैं इसमें शामिल करूंगी कंडेंस मिलका मेरे पास आदा कप अच्छे से मैंने इसको भी फ्रीजर में ठंडा कर लिए था हलका से जम भी गया है अब स्पेचलों से मदद से मिक्स किया सारी चीज़ों को और अब मशीन की मदद से फ्र से एक से डीड़िमेंटर चलाएंगे बीटर मशीन इसमें ताकर अच्छे से सारी तो यह देखें माशला कितने अच्छे से मिक्स हो गई हैं बहुत ही मज़ेदार सी मारी आइसक्रीम त्यार हो रही है तो एक से डेटमेंट मैंने इसको चला लिया अब निकाल के बंद करके मिशीन को के साथ पर लिए मैंने स्पैचलों के मदद से एक दफा मिक्स करेंगे ता आथी में इसमें शामिल कर दूंगे तूटी फ्रूटी रैड वाली दो चमज की क्रीम मैंने डालिए बर एक बरीकी से कट करके यह कलर के लिए डाली ऑप्शनल है आपको पसंद तो आप डाले तो यह सारे चीज़ों के मैंने अच्छे से मिक्स करने के बाद आइसक्रीम ब को आगे यहांट से दसग्ञेंटे आप लाजमी से फ्रीजर में लखें तो यह देखें दस गिंडे के बाद हमारी सोङ से बहुत ही अच्छी से यह सैट हुई है पोगती मज़ेका इसक्रीम त्यार विए आप माशाला कितनी अच्छी मारी आश्क्रीम त्यार हो गई है जब आप इसे एक दफर ट्राइ करेंगे तो आपको बार्ग जाने की कभी भी जूरूत नहीं पड़ेगी तो चलिए इसी के साथ मैं आप लोगों से इजादत चाहूंगी मिलेंगे इन्शाला गली रेस्पी के साथ दो आम यादर के लाफिस